नमस्ते कैसे हैं आप सब चलिए करते हैं दिल की बात एकदम साफ आज हम मोगी रिव्यू करेंगे घूमर उससे पहले आप मारे चैनल के सब्सक्राइब कर लिजिए वीडियो को लाइक कर दिये और कमेंट करके बताईए कि आपने एक मोगी देख लिए और देख लिया है ताप कैसा लगा यह भी जरूर बताईए मोगी की कहानी के बात किया जाते एक लड़की है जिसका इंडियन कि सेलेक्ट होता है कहानी तो इंट्रेस्टिंग है लेकिन पहला हाफ बहुत ही जादा खेचा हुआ है लगता है दूसरे हाफ में जाके थोरा मुवीं कि एंगेजिंग होता है इसे मोई बोली ओड का है हें तो होना लाजमी ही हैं हिंदू गिरना तो इसको डालना ही डालना ह् साथ में LGBTQ Agenda यह भी तो डाल ही देता है कोई सब प्लोट डाल ही देगा हर मोबि में जिबकि हमारे समाज में धूर दूर तो यदि आप ढूंडने के लिए जाओगे ते देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जबरदस्ती का ये जी हमारी उपर थोपना चाहता है ये बोलीबूड तो एस्पोर्ट्स ड्रामा है इसमें भी वो डालने से नहीं चुका है सब जी कहानी अच्छा है बहुत अच्छा मूवी बन सकता था बस ये लोग अपना एजेंटे को साइड में रखके मूवी बनाए तब तो बोलीबूड मात्र एक ऐसा संस्था है जो अपना प्रोडरेक्ट सिर्फ अपने कस्टमर को टॉर्चर करने के लिए बनाता है दो घंटे की मूवी है तीस नड़ तो बस ये एजेंटे सब डाल के ए बिना मतलब का मूवी को खीच के ले गया दो घंटे तक देर घंटे में मूवी खतम हो जानी चाहिए थी हमारे पूजा पद्धती का मजाग बनाना हमारे अंतिम संस्कार को ग्लोबल वामिंग से जोड के दिखाना साथ में रेडिकल जेंडर एडेंटी तो डाली दिया है बॉफ्स ऑफिस पर गदर टू ने बिलकुल ही गदर मचारत खाया है उसके सामने ये जिसे टुच्चे मूवी तो कहां जाएगा कोई पता भी नहीं लगेगा एक्टिंग ओल्मोस्ट सभी के ठीक ठाक है इसाग में पहले बता दियों पहले हाफ में डेरेक्शन बहुत ही खराब है दूसरे हाफ में जाके ठीक है डेरेक्शन इस स्क्रीन प्ले भी पहले हाफ में बहुत ही जाद है बोडिंग है अगले हाफ में जाके इंगेजिंग हो कर दो दो अ कर दो गाड़ पना अ कर दो आए